आप देख रहे हैं JHARKHAND COACHING CLASSES के यूट्यूब चैनल और हम लोग इस वीडियो सीरीज में नागपुरी व्याकरण और साहित्य से संबंधित जो भी टॉपिक है उसको एक एक करके कंप्लीट करने का प्रयास कर रहे हैं। आपको हर एक टॉपिक सीक्वेंस वाइज बताया जा रहा है और सिलेबस के अनुसार बताया जा रहा है ताकि किसी भी तरह का कोई भी दुविधा आपके सामने ना हो। नागपुरी का जो सिलेबस है वो तीन खंड में बांटा गया है। खंड क में हमको नागपुरी व्याकरण पढ़ना है, खंड ख में हम लोगों को नागपुरी पद्य साहित्य पढ़ना है और खंड में नागपुरी ग में नागपुरी गद्य साहित्य पढ़ना है। और इसी खंड ग का जो प्रथम पाठ है वो नागपुरी लोक कथा है। इसमें आपको दस कथा पढ़ना है, जिसमें से सात कथा हम लोग समाप्त कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं ये सातों वीडियो आप लोग देख चुके होंगे। अगर नहीं देखें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके देख सकते हैं। हम लोग आज देखने वाले हैं छोटकी रानी। बाकी कहानी जो है हम लोग देख चुके हैं, कंगन और चूरी, बाइकर खेल, दूसरा बेड़ा, मैना और बूट, बेलमैत रानी, कमल और केतकी, चोचा चराई और राजा। हर कथा के बाद आपको समरी बताया जाता है माइंड मैप के थ्रू, ताकि इस समरी को आप बार बार रिवाइज कर सके और एम सी क्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको याद कर सके, क्योंकि अल्टीमेटली आपको एम सी क्यू ही फेस करना है एग्जाम में। अगर आपको तथ्य जो है लंबे समय तक याद नहीं रहता है तो आप क्या पढ़े हैं उससे कोई माने मतलब नहीं है। तो इस तरह से सिलेबस भी आपको पता है बहुत लंबा चौड़ा है। नागपुरी है आपका, अगर झारखंड में अगर जीएस पोर्शन देखें तो झारखंड है, SCIENCE है, कंप्यूटर है और भी बहुत सारे जीएस के टॉपिक हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सब भी आपको पढ़ना है। तो इन सब मैथ रीजनिंग भी आपको पढ़ना है। तो इन सारे सिलेबस में चीज़ें आपको याद रहें लंबे समय के लिए, इसके लिए आपको काम करना है। हर टॉपिक का आपको समरी बनाना है और समरी बना के बार बार उसको रिवाइज करना है ताकि अंतिम समय आप उसको क्विक रिवीजन कर सकें और उसके बाद एग्जाम हॉल में आप जाएं ताकि वो सभी तथ्य आपको याद रहें जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं छोटकी रानी। छोटकी रानी में यहाँ पे सात बहन के कहानी बताया गया है, जिसमें एक बहन काफी सुंदर होती है और बाकी छह बहन उनके तुलना में कम सुंदर होती है। अब यहाँ पे छोटी बहन का विवाह तय हो जाता है और बाकी इससे बहुत ज्यादा जलती है, बाकी की छह बहनें। अब उसके दौरान क्या क्या घटना यहाँ पे घटता है उस छोटी रानी के साथ या एक तरह से छोटी बेटी के साथ क्या होता है, क्या घटनाक्रम है, उसी को इस लोक कथा में बताने का प्रयास किया गया है। तो देखते हैं, नाम में तो यहाँ पे रानी है लेकिन एक्चुअली वो रानी नहीं थी, एक गरीब परिवार की ही बेटी थी। तो चलिए फिर भी हेडिंग है छोटकी रानी, तो हम लोग उसी तरह से याद करने का प्रयास करेंगे। गोटके बन रहे हुआ बूढ़ा बूढ़ी रहत रहे, उमन कर सात गो बेटी रहे। छोटकी बेटी बहुते सुंदर रहे और बड़का छओ मन कर कोनो नी कोनो अंग बगड़ल रहे। सातों बहिन एक ठो एकक ठो कोठरी में रहत रहे। छोटकी बहिन कर कोठरी बीच में रहे। बड़की मनक केकरो बिहा नहीं हुए सकलक। छोटकी कर बिहा कर बात ठीक हो गलक। इके देख के बड़की मन उकर से मुरुख जरे लागल। बिहा कर दिन खूब तैयारी हुए लागलक। बड़की बहिन मन छोटकी के पिंधाए ले फूल लाने बन गेलै और फूल कर हार संगे गोटके सांप केहू के गांठ के लानलै।
सिंगराय के बेरा हार के पिंधाए के छोटकी के उकरे कोठरी में बैठाए के सातों डूरा के हुड़काए दिले। तो इस तरह से फर्स्ट पैराग्राफ में बताया गया है कि एक वन था और उसमें एक बूढ़ा बूढ़ी रहते थे। जनरली राजा रानी का बात आता है नागपुरी लोक कथा में, लेकिन यहाँ बूढ़ा बूढ़ी कहा गया है, तो ये चीज को आप ध्यान में रखिएगा। उनकी कितनी बेटी थी, तो सात बेटी थी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। जो छोटी बेटी थी वो काफी सुंदर थी, बाकी जो छह बेटी थी उनका कुछ ना कुछ अंग जो है वो बिगड़ा हुआ था, ऐसा कहानी में दिया गया है। अब यहाँ कहानी में आगे बोलता है कि सातों बहन जो थी उनके लिए एक एक गो कोठरी था, अलग अलग कोठरी में रहती थी और बीच में रहती थी बिंदोली, बीच में रहती थी छोटकी बेटी। और इस तरह से तीन कमरा इस साइड, तीन कमरा इस साइड, बीच में जो रहती थी वो छोटी वाली बहन रहती थी। और इस प्रकार दिया कि चूंकि छोटी बहन जो थी सुंदर थी, इसीलिए बाकी सबका विवाह तय नहीं होता है, लेकिन छोटी वाली बेटी का विवाह तय हो जाता है। और इसे देख के जो बाकी छह बहनें थी काफ़ी उनसे जल जलने लग जाती है। और इस तरह से अब समय बीतता जाता है और बोलता है कि तैयारी होने लग जाता है विवाह का, यानी विवाह का समय आ जाता है। और जब विवाह का समय आ जाता है तो छोटकी को, यानी छोटी जो बेटी रहती है उसको तैयार करने के लिए, श्रृंगार के लिए, फूल लाने के लिए वन जाती है बाकी की छह बहनें। और इस तरह से जो फूल से वहां पे वो लोग हार बनाएंगी, उस हार में किस चीज को गांथ देती है, तो सांप को। ये चीज आपको M C Q point of view से याद रखना है, सांप को यहाँ पे गांथा गया था। फिर उसको श्रृंगार कर देती है और उसके बाद उसी का कोठरी में उसको बंद कर देती है बाहर से। और इस तरह से छोटी बेटी जो रहती है वो कमरे में बंद हो जाती है और उसके श्रृंगार के नाम में उसमें के उसमें जो माला उसको गूंथा गया था उसमें सांप भी रहता है। तो अंतिम में क्या होगा आपको पता है, सांप उसको काटेगा और उसका मृत्यु हो जाएगा। लेकिन इस बीच में कुछ और भी यहाँ घटनाक्रम है, उसको आपको याद रखना है और ये इंपॉर्टेंट भी है। चलिए देखते हैं क्या है। जब बारात दूल्हा संगे आए गलक तो कन्या कर माए बाप कन्या के उठाए ले गेले और गीत गाए गाए के उके उठाए लगले। तो समय अब है ना विवाह का आ गया, बारात पहुंच गया, लेकिन कन्या को कोई अता पता नहीं है। तो सबसे पहले उसका माँ बाप जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि पहले छोटकी को उठाने के लिए उसके कमरे के बाहर कौन जाते हैं, तो उनके माँ और पिता जाते हैं। और इस तरह से उनके माँ पिता जो है वो गाना गा के उठाते हैं। देखिए ये गाना को भी आपको देख सकता है एग्जाम में और पूछेगा ये किस कथा से लिया गया है, तो छोटकी रानी, ये आपको याद रखना है। उठ उठ बेटी तोर लागिन गजन बजन, बेटी तोर लेगिन गजन बजन। तो यहाँ पे बोला जा रहा है माँ बाप के द्वारा कि उठो, बारात आ गया है, विवाह का समय हो गया है, तुम्हारे लिए ही गाजा बाजा यहाँ पे बज रहा है। तो इस तरह से ये माँ बाप की तरफ से बोला गया। अब देखिए छोटी की बेटी जो थी, जो कमरे में बंद थी, वो क्या बोलती है, अपना जो तकलीफ रहती है उसको वो बताएगी। तो इस तरह से बोलती है, कैसे कैसे उठब आयो दीदी तो नागिन कर हार पिंधाए दिलक आयो, नागिन कर हार। तो इस तरह से वो बता रही है कि आखिर हम उठे तो उठे कैसे, दीदी जो है वो नागिन का हार पहना दिए। तो देखिए यहाँ गाना में नागिन वर्ड यूज किया गया, तो हो सकता है सांप की जगह आपको एम सी क्यू में नागिन भी दिया रहेगा। तो नागिन का हार, नागिन को इसका हार में डाला गया और उसके बाद पहना दिया गया। तो इस तरह से वो नहीं उठ पा रही है, ऐसा वो बोल रही है। फिर उसके माँ बाप तो वो समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसे समझेंगे कि आ, माला में कौन नागिन हो गया, तो उसको कुछ समझ में नहीं आया। तो उसके बाद एक एक करके उसकी बहन लोग आती है, तो बहन को तो पता रहता है, लेकिन हाँ दिखाने के लिए कि हम लोग कुछ नहीं जानते हैं, इसलिए वो भी बाहर से एक एक करके आवाज़ देगी। तो उसी को बोला है, लेकिन उकर माए बाप के नी बुझे पारलें और चल गए। बहिन मन एक एक करके आए के गीत गालें, उठ उठ बहिन तोर लागिन गजन बजन, बहिन तोर लागिन गजन बजन। तो इस तरह से बताने के लिए कि हमको कुछ आता पता नहीं है, इसलिए बाकी की छह बहनें एक एक करके आती हैं और उसको उठाने का प्रयास करती हैं। लेकिन वो जो छोटकी थी वो उठेगी नहीं, बल्कि उसका जवाब देगी क्या, वो आप देखिए। बोलती है कैसे कैसे उठब दीदी, रौरे तो नागिन कर हार पिंधा देला दीदी, नागिन कर हार। तो वो बोलती है हम आखिर उठे तो उठे कैसे, आप लोग तो हमको नागिन का हार पहना दिए हैं। तो इस तरह से ये जवाब दे रही थी। अब अंतिम में आपको कौन आता है ये भी पूछा जाएगा। तो सबसे प्रारंभ में माँ और बाप आते हैं और आखिर में जो आते हैं उनके साथ जिनका विवाह होने वाला था, यानी उनका जो दूल्हा रहते हैं वो आते हैं। और इस तरह से वो आवाज़ देते हैं, तो आवाज़ देते हैं उसी तरह से बुलाते हैं कि उठो समय हो गया है विवाह का। तब उसके बाद में जवाब आता है अंदर से कमरे से, वो छोटकी बेटी जो थी वो जवाब देती है, कैसे कैसे उठब सैया दीदी तो नागिन कर हार पिंधा देना हो, नागिन कर हार। तो इस तरह से फिर से वो अंदर से आवाज आता है कि हम आखिर उठे तो कैसे उठे, हमको तो नागिन का हार पहनाया गया है। तब यहाँ पे दूल्हा जो है वो समझ में आ जाता है उनको कि मामला क्या है। उसके बाद दूल्हा जो होते हैं वो क्या करेंगे, दरवाजा तोड़ के अंदर जाएंगे तो देखेंगे रानी का मृत्यु हो चुका है। तो इस तरह से या छोटी बेटी का जो है वो मृत्यु हो चुका है। तो देखते हैं वही चीज अगला पैराग्राफ में बताया गया है। तब दूल्हा हर बुझ गेलक का बात है और सातों दूरा के तोड़ के कोठरी में ढुक ढुकलक, लेकिन से बेरा तक छोटकी मर जा रहा है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे सात गो कोठरी था, सात गो दूरा था, है ना। तो इस तरह से ये सारा चीज आपको प्रश्न में पूछा जा सकता है। तो इस तरह से अंदर जाके देखते हैं तो छोटकी का जो है वो देहांत हो जाता है। तले कन्या के बाहर लाइन के जलाए गेलक और गोटके गगरी में उकर हाड़ मन के लय के दूल्हा छोड़ा दुखी के अपन घर घुर गेलक। तो इस तरह से जब उसका अंतिम संस्कार हुआ तो उसका जो अस्थि है उसको लेके वो गगरी में लेके आते हैं। तो पूछा जाएगा किस में लेके आता है वो दूल्हा, तो गगरी में लेके आता है। ये चीज को आपको फैक्ट के रूप में याद रखना है। अब देखते हैं अगला पैराग्राफ क्या बोलता है। उ छोड़ा कर भौजी मन उके बेस नहीं करत रहे, खाए ले नहीं देत रहे, से ले उ अलगे रहे लागलक। जे बेरा छोड़ा काम करे चल जात रहे सेखन गगरी से गोटके छोड़ी निकल के घरक सब काम करके भात रिंद के और खाए के गगरी में घुस जात रहे। छोड़ा के बहुते ताजुब लागलक रहे कहाँ के हार उकर काम के कर देवेला। एक दिन छोड़ा देखे के ले काम जाए कर बहाना से दूरा कोना में लुक गेलक। गगरी से छोटकी निकल के काम करे लागलक। इके देख के छोड़ा कूद के उके धर लेलक। छोटकी कहल कहे लागलक मोके छोड़ दे छोड़ दे गगरी में जाए दे, लेकिन उ नहीं छोड़लक और कहे लागलक तोय कतनो बोल नी छोड़ब छोड़ब, अब हमरे दुयो जन बेस से रहब और गगरी के फोड़ दिलक। तो इस तरह से इस पैराग्राफ में बताने का प्रयास कर रहा है कि वो लड़का जो था उसको वो अलग अपने परिवार से अलग रहता था और इस तरह से वो अपने परिवार से अलग रहता था, काम धंधा करता था, खुद से खाना पीना बताता था। एक दिन क्या होता है कि वो जो है काम करने के लिए बाहर जाता है, तो उसी गगरी से वो लड़की जो थी यानी कि छोटकी जो थी, क्योंकि अस्थि तो उसी का था, तो छोटकी वहां से क्या होती है बाहर निकलती है, खाना वगैरह भात रेंधती है यानी कि चावल बनाती है, खाना बनाती है और खाना बनाने के बाद खुद भी खाती है, सारा चीज़ को व्यवस्थित करके वापस वो गगरी में चली जाती है। तब जब वो लड़का जो होता है, वो दूल्हा जो बनने वाला था लेकिन बना नहीं, तो इस तरह से यहाँ पे जो लड़का जो था वापस जब आता है तो देखता है कि घर जो है वो पूरी तरह से व्यवस्थित है और उसको एक तरह से ताजुब होता है कि आखिर मेरा घर का सारा काम कौन कर रहा है। तब वो एक दिन क्या करेगा कि काम करने के बहाने से वो निकल जाएगा और निकलने के बाद जो दूरा कोना है, तो आपको याद रखना है किस कोना से वो देख रहा था, तो दूरा से यानी दरवाजा से वो है ना छिप के देखने का प्रयास कर रहा है कि आखिर आता तो आता कौन है। तब वहां पे देखता है कि गगरी से एक लड़की जो है वो निकलती है, यानी कि वही छोटकी जो है वो निकलती है, सारा काम कर रही है। जब वो देखता है कि छोटकी बाहर निकली हुई है गगरी से, तो वो कूद के यानी कि बहुत तेजी से वो कमरे के अंदर आता है और उसको पकड़ लेता है। छोटकी बोलती है कि हमको छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, हमको कहाँ जाना है, गगरी में जाना है। लेकिन वो जो लड़का रहता है वो उसको छोड़ता नहीं है, बोलता है कि अब हम तुमको नहीं छोड़ेंगे और इस तरह से गगरी को जो है वो फोड़ देता है और तब दोनों जन जो है अब खुशी से वहां पे रहने लग जाते हैं। अब देखिए दो पैराग्राफ में आपको कहानी का अंत बताया गया है। एक दिन गोटके बुढ़िया दही बेचते बेचते उहे घर ठिन आलक। छोटकी खिड़की के झाँक के देखत रहे, उके बुढ़िया देख लेलक। बुढ़िया छोटकी के साइस के जाय के कहलक, कतई सुंदर तोर बहू आए, कतई बेस बहू पाहिस। उकर बात के सुन के साई सार कहलक, का के बहू लानबे, मोर बेटा तो हाड़ के लाइन के राइखे। तब बुढ़िया कहलक, मोय तो तोर बहू के देख लो। तो इस तरह से है ना, जो गांव में होता है बहुत सारे जो लोग बेचने उचने के लिए आते हैं, तो उसी तरह से एक बुढ़िया जो थी वो दही बेचने आई थी। तो आपको फैक्ट के रूप में याद रखना है बुढ़िया क्या बेचने आई थी, तो दही बेचने आई थी। और दही बेचने जब आ रही थी तो आवाज़ लगाती थी, तो इसी दौरान छोटकी जो है वो खिड़की से झांक के देखती है और झांकते हुए वो बुढ़िया उसको देख लेती है कि अंदर से कोई झांक रहा है। तब वो देखती है कि है ना, उसके जानती है कि ये इसका बेटा का घर है। तब उसका माँ के पास यानी कि उस छोटकी के सास के घर जाती है और बोलती है कि तोर बहुत तो बहुत बेस हो और तो उकर संगे काले नहीं रहीसला, ऐसा करके वो जाके बता रहा होगा, तो बता रही होगी। तो इस तरह से यहाँ पे बुढ़िया जाके उसके सास के पास बता देती है सारा बात। तब बुढ़िया तो कहती है कि बहू का लानबे, हमार बेटा तो हाड़ मांस के लाइन है, यानी कि अस्थि। वो एक्चुअली में तो लाया था तो वो गगरी में उसका अस्थि को ही लाया था, बाद में वो गगरी से वो छोटकी निकलती है। तो वो बोलती है उसकी माँ, यानी कि वो लड़का का माँ बोलती है कि हमारा कोई बहू नहीं होगी, किसी दूसरे को तुम देखी होगी, वो तो है ना अस्थि लेके आया है, वो किसी के साथ विवाह नहीं किया है। तब बुढ़िया फिर से कहती है नहीं, हम उकर बहुए के देख रही, तोर बहुए के देख रही हो, ऐसा करके वो बताती है। तब वो जांचने के लिए कि क्या वास्तव में मेरी बहू जिंदा है या नहीं है, वो जांचने के लिए फिर से उसकी जो सास है वो जाती है और वही दही बेचने के लिए ही जाती है। तो आपको पूछा जाएगा उसकी सास जो है वो क्या बेचने के लिए जाती है और कहाँ बेचने के लिए जाती है। तो इस तरह से उसी को लास्ट पैराग्राफ में बताया। तब दूसरा दिन साई सर गगरी बोई के दही बेचे ले गेलक और दही लेवा दही लेवा कहे लागलक। और उसके बाद फिर खिड़की थी वहाँ पे, वो जो छोटकी थी वो आती है और छोटकी जैसने खिड़की से झांक के देखलक कि साई सार उके देखा देख के गिर गेलक। छोटकी बुढ़िया के चीन लेलक कि ई तो मोर साई सके और उठाए के भीतरे लानलक। तले साइस पुतहु खुशी खुशी बेच से रहे लागलक। तो इस तरह से यहाँ पे जब वो उसकी सास जाएगी दही बेचने के लिए तो फिर से वो खिड़की से जाके उसकी बहू देखेगी, यानी छोटकी देखेगी। अचानक जब वो छोटकी को देखती है तो देखिए एक मरा हुआ इंसान को अचानक कोई देखता है जिंदा में तो तो है ना थोड़ा सा तकलीफ, मतलब एक तरह से उसको अचरज हो जाएगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक मरा हुआ इंसान जिंदा हो गया। और इसी तरह से वो बेहोश हो जाती है और बेहोश होकर गिर जाती है उसकी सास। तब जानती है वो छोटकी रहती है, उसको तो पता रहता है कि ये हमारी सास है। तब उसको पकड़ती है और वो अंदर ले जाती है और अंदर ले जाने के बाद उसको जगाती है और जगाने के बाद वो सास पुतहु जो है बोलती है कि ये लोग खुशी खुशी रहते हैं। तो इस तरह से ये कहानी आपको दिया हुआ था। अब इसको हम लोग देखते हैं कि समरी के तौर पे कि कौन कौन सा मेन फैक्ट है जिससे सवाल पूछा जा सकता है। तो एक एक करके हम देखते हैं। छोटकी रानी यहाँ के रहे वन में, बूढ़ा बूढ़ी रहत रहे। बूढ़ा बूढ़ी कहाँ रहत रहे पूछे जाएगा तो वन में रहत रहे, पहला फैक्ट ये आपको याद रखना है। उसके बाद उसके कितने बेटी थे, सात बेटी थी। छोटी बेटी जो थी वो बहुत सुंदर थी और बाकियों का कुछ ना कुछ अंग बिगड़ा हुआ था। अब देखते हैं छोटकी बहन के साथ क्या होता है। तो छोटकी बहन का ब्याह तय हो जाता है। अब ब्याह तय हो जाता है तो बाकी बहन उससे जलने लग जाती है। जलने लग जाती है तो उसके श्रृंगार के लिए जो फूल लाती है उसके साथ उसके हार में क्या गांठ देती है, सांप गांठ देती है। सांप में आपको नागिन भी रहेगा तो नागिन को भी आप देख सकते हैं क्योंकि नागिन भी लिखा हुआ है, उसका जो गीत है उसमें नागिन का उल्लेख किया गया है। फिर आगे देखते हैं जब नागिन को वहाँ पे बांध दिया जाता है तब उसको उसके कमरे में बैठा के सातों दूरा, कितना दूरा था वहाँ पे, सातों दूरा को वो हुड़का देना यानी कि बंद कर देते हैं। फिर धीरे धीरे करके एक एक करके वहाँ पे उनके माँ बाप, फिर उसके बहन और फिर आखिरी में दूल्हा जाते हैं। तो पहले कौन गए थे, माँ बाप, फिर बहन, एक एक करके, और अंतिम में आपको याद रखना है दूल्हा गए थे। दूल्हा जो है उसको वो जवाब देती है कि हम कैसे उठे, मेरी जो बहन है वो हार में नागिन को गांधती है। तब वो सातों दूरा को तोड़ते हैं। आपको पूछा जाएगा कितना दूरा तोड़ा गया, सात दूरा। फिर उस समय तक देखते हैं कि रानी का देहांत हो चुका है और उसके बाद उसका जो अस्थि है उसको वो गगरी में वापस लेके आ जाते हैं। अब हम देखते हैं दूल्हा जो होता है वो जब देखता है कि सामान्यतः तो यहाँ पे बताया गया तो सबसे पहले वो अपने परिवार से अलग रहता है, काम करने जाता है और अपना काम खुद ही करता है। तब एक दिन देखता है कि उसका घर का काम कोई कर रहा है और इस तरह से गगरी से वो जो लड़की थी वही छोटकी जो थी वो निकलती थी और सब काम को करती थी, खाना वाना बनाती थी, खुद भी खाती थी और फिर वापस गगरी में चली जाती थी। तो ये सारा चीज़ देख के उसको अचरज होता है। तब वो एक दिन क्या करता है, दूरा कोना में, तो पूछेगा किसमें छिपा था, तो दूरा कोना में वो छिपता है और छिपने के बाद वो देखता है कि गगरी से छोटकी निकली और उसके बाद वो जो दूल्हा छोड़ा रहता है वो उसको जाके पकड़ लेता है, फिर उसको जाने नहीं देता है। इसी बीच में अगला पैराग्राफ में आपको बताया गया था कि दही बेचने वाली एक बुढ़िया आती है और उसके बाद दही बेचते हुए उस छोटकी को देख लेती है। छोटकी क्या कर रही थी, झांक रही थी, कहाँ से झांक रही थी, तो खिड़की से झांक रही थी, ये भी याद रखना। फिर वो जो बुढ़िया दही बेचने वाली थी उसकी सास को जाके बता देती है कि तुम्हारी बहू यहाँ है, और उसका सास को तो कुछ आता पता था नहीं, उनको तो लगा था कि उसकी बहू जो जिससे शादी होने वाला था उनका देहांत हो चुका है। तब छोटकी का साइज फिर यानी कि जांचने के लिए कि सही में ये बोल रही है कि नहीं, तो उसको क्या करने जाती है, दही बेचने। किसमें दही बेचने जाती है, तो गगरी में बेचने जाती है, ये चीज़ को याद रखिएगा। फिर से छोटकी खिड़की से झांकेगी और उसके बाद उसको देखते ही वो गिर जाती है, और उसकी सास जब गिर जाती है तो छोटकी उसको उठाएगी और उठाने के बाद घर अंदर ले जाएगी, और बाकी यहाँ पे दिया अंतिम में सास और पुतोह खुशा खुशी यहाँ पे रहने लग जाते थे। इस तरह से यहाँ पे आपको छोटकी रानी के बारे में ये कहानी बताया गया। नाम में तो रानी है लेकिन ये सिंपल परिवार का है कहानी, तो इस तरह से ये चीज को आपको याद रखना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।